हलो स्टूडेंट्स, वेलकम बेक टो और्गेनाईज नोले चैनल और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे वक्षीट नंबर 43, 4 क्लास 9 विशे सामजिक विज्ञान है और ये वक्षीट आपके लिए 30 अक्टूबर 2021 के लिए शेडियूल की गई है आज की जो है फ्रांस की क्रानती उसका रिवीजन हमारा कॉंटिनू है तो उसी को आगे हम करेंगी वक्षीट शूकरने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे बेल आइकन को भी प्रस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए तो द असेंबली को वो अधिकार सौप दिया नेशनल असेंबली एप्रतिक्ष रूप से चुनी जाती थी सर्वपर्थम नागरिक एक निर्वाचक समू का चुनाव करते थे जो पुने असेंबली के सदश्यों को चुनते थे पहले नागरिक जो है वो क्या करते थे एक निर्वा 25 वर् réponse से अधिक उम्र वाले केवल ऐसे पुर्शों को ही शक्रिय नागरिक, जिने मत देने का अधिकार था, उनका धर्जा दिया गया था, जो कम से कम तीन दिन की मजदोरी के बराबर कर चुकाते हैं, देखें, जो 25 वर्त से अधिक थे, उन सब को जो है, मत देने का अधिका जो कम से कम तीन दिन की मजदूरी के बराबर कर चुकाते हैं ठीक है शेश पुर्ष और महिलाओं को निश्क्रिय नागरी के रूप में वरगी करत किया गया था निर्वाचन निर्वाचक की योगिता प्राप्त करने तथा असेंबली की सदश्य होने के लिए लोगों का करद जाता जो है वो होना जरूरी था उच्चतम श्रिणी में होना जरूरी था जो सबसे ज़्यादा कर देते थी उसके बाद देखे अब आपको यहां पे बहुत ही आसान से प्रशन दिये गए हैं पहला प्रशन है सन 1791 में सविधान ने कानून बनाने का अधिकार किसको था त तो 1791 में सविधान ने कानून बनाने का अधिकार किसी दिया था नेशनल असेंबली को डी जो है आपका फर्स्ट कोशन का अंसर हो जाएगा सेकेंड कोशन है नेशनल असेंबली का चुनाव किस प्रकार होता था ओप्शन ए सभी नागरिकों के द्वारा ओप्शन बी सक्र ये नागरिकों के द्वारा चुने गई निर्वाचक समू द्वारा जो है नेशनल असेंबली का चुनाव वो किया जाता था ठीक है बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट देखें फर्स्ट का अंसर आपका डी हो गया सेकिंड का आंसर आपका बी हो जाएग नेक्स्ट कोश्च नमबर थर्ड करेंगे कोश्च नमबर थर्ड है निम्न में से किसे मतदान का अधिकार किसे नहीं था आप्शने महिलाओं को बी निर्वाचक की योगिता प्राप्त करने वाले लोगों को सी सक्रिय नागरिकों को डी करदाताओं को तो यहाँ पर मतदा का अधिकार किसे नहीं था वो बताना है तो योगिता प्राप्त जो लोग कर चुके थे उनको तो था ही सक्रिये जो नागरिक थे उनको भी था करदाताओं को भी था तो महिलाओं को ये अधिकार जो है वो नहीं दिया गया था महिलाओं के लिए फ्रांस में बहुत लेट जो उप्रोक्त में से कोई नहीं, तो सक्रिय नागरिक किसे कहा गया है, जिनको मतदान का अधिकार प्राप्त था, तो इसमें सही आंसर आपका C हो जाएगा, 25 वर्षे से अधिक करदाता पुरुष जो है, वो कौन थे, वो सक्रिय नागरिक थी, ठीक है, इसमें आपका C जो है, थर्ड का अंसर आपका A है, फोर्थ का अंसर आपका C है, ठीक है, उसके बाद नेक्स देखिए, क्वेशन नमबर फिफ्थ जो है आपके लिए, निम्न में से निश्करिय नागरिक कौन थे, आप्शन A, 25 वर्षे से अधिक करदाता पुरुष, B, करदाता पुरुष, C है और D है, 25 वर्षे से अधिक 3 दिन की मजदूरी के बराबर कर चुकाने वाले पुरुष, तो निश्करिय नागरिक आपको यहाँ पर बताना है, कि निश्करिय नागरिक वो जो है, निश्करिय नागरिक कौन थे, तो यहाँ पर जो इस्त्रिया थी, वो क्या थी, वो निश C, तो ये थी आपकी आज की worksheet, I hope सभी बच्चों को ये clear है, कोई भी doubt है प्यारे बच्चों तो आप पूछ सकते हो, वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक कर दीजिए, शेर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए So, thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वक्षीट के साथ Take Care, Bye Bye